Hello students, welcome to today's class. तो स्टूडेंट, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं class6 के computer के chapter 4 के question answers को, जो कि है more on powerpoint. तो इस चैप्टर को जो है मैं आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। अगर आप लोगों ने एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसको आप देख लीजिएगा। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में जो हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को कवर करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के question answers को। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के सेक्शन ए को, जिसमें है फिल इन द ब्लैंक्स। तो चलिए यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं फिल इन द ब्लैंक्स को। तो सबसे पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बोला जा रहा है a presentation is a collection of dash that are arrange in a sequential manner. भाई प्रेजेंटेशन जो है कलेक्शन होती है, किसका कलेक्शन होती है, ये चीज़ आपको यहाँ पे बतानी है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका स्लाइड, यहाँ पे आप लिख देंगे स्लाइड, क्योंकि स्लाइड का कलेक्शन होती है प्रेजेंटेशन। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। इसमें बोला गया है most of the view buttons are present in the dash group. मतलब कि जो व्यू बटन्स होते हैं ज़्यादातर वो कौन से ग्रुप में जो है प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये होते हैं आपके प्रेजेंटेशन व्यू में। मतलब कि जो आपका प्रेजेंटेशन व्यू ग्रुप आ रहा होता है वहीं पे जो है ज़्यादातर क्या होते हैं, जो व्यू बटन्स होते हैं वो दिए हुए होते हैं। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो इसमें बोला गया है the dash is the feature using which you can add math equation into your presentation. मतलब कि कौन सा ऐसा फीचर है जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, अपनी प्रेजेंटेशन में मैथ इक्वेशंस को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ink equation. Ink equation feature की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, मैथ इक्वेशंस को ऐड कर सकते हैं अपनी प्रेजेंटेशन में। इसको जो है मैंने आपको प्रैक्टिकली करके भी दिखाया था। तो अगर आप लोगों को सीखना है कि इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं तो जो एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो है इस चैप्टर की उसको आप लोग देख लेना। उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग जो है उसको चेक कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की। इसमें बोला जा रहा है the dash view displays a miniature view of a presentation. मतलब कि कौन सा ऐसा व्यू है जिसमें कि मिनिएचर व्यू में जो प्रेजेंटेशन की सारी स्लाइड्स होती हैं वो आपको देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ आ जाएगा स्लाइड शॉर्टर व्यू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की। इसमें बोला गया है dash are great way to provide feedback to others about their presentation. मतलब कि क्या एक ऐसा तरीका है जिसकी हेल्प से आप क्या दे सकते हैं, दूसरों को उनके प्रेजेंटेशन के बारे में फीडबैक दे सकते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा कमेंट। कमेंट्स की हेल्प आप कर सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं कि उनकी प्रेजेंटेशन कैसी है। तो ये कंप्लीट हो गया आपका इस चैप्टर का सेक्शन ए, जिसमें कि फिल इन द ब्लैंक्स थे। अब बात करते हैं इस चैप्टर के बी सेक्शन की, जिसमें कि ट्रू फॉल्स हैं। तो चलिए इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं पहले ट्रू फॉल्स की। इसमें बोला जा रहा है there are 7 view available in PowerPoint 2019। मतलब कहने का यह है कि 7 व्यूज़ जो है वो 2019 PowerPoint में दिए हुए होते हैं। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है? तो इसकी अगर हम बात करें तो ये स्टेटमेंट है फॉल्स, क्योंकि एम एस PowerPoint में जो है आपके होते हैं मेनली 5 व्यूज़। अगर हम स्लाइड शो को भी ऐड कर लें तो 6 व्यू हो जाते हैं। तो 7 व्यूज़ जो है वो आपके फिर भी नहीं होते हैं, मैक्सिमम जो है 6 व्यूज़ होते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। क्वेश्चन नंबर 2 में बोला गया है the lasso tool is use to select the object. यहाँ पे जो है 1 लिख गया है, इसको आप लोग सही कर लेना। तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि जो लेसो टूल होता है वो यूज होता है किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए। तो इस स्टेटमेंट की अगर हम बात करें तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। लेसो टूल की हेल्प से जो है मैंने आपको ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करके भी दिखाए थे।
बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। To move to the next slide in the slide show view the E S C key is used. कहने का मतलब ये है कि अगर स्लाइड शो में आपको नेक्स्ट स्लाइड पे जाना है तो जो आपकी स्केप की होती है उसको आप जो है इस काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल फॉल्स है, यहाँ पर आ जाएगा फॉल्स। नेक्स्ट स्लाइड पे जाने के लिए हम क्या करते हैं, एरो बटन्स का यूज़ करते हैं या फिर जो हम एंटर की का यूज़ करते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है using the note page view you can include notes in a presentation that you can send to the audience. यहाँ पर देखिए थोड़ी सेटिंग खराब हो गई है, ये जो लाइन है वो यहीं पे आएगी, तो इसको आप लोग एडजस्ट कर लेना। तो इसमें बोला जा रहा है कि नोट पेज व्यू जो होता है उसकी हेल्प से आप कर सकते हैं अपनी प्रेजेंटेशन में नोट्स को ऐड कर सकते हैं और उनको क्या कर सकते हैं, ऑडियंस को डिस्प्ले करा सकते हैं, मतलब कि ऑडियंस को सेंड कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी जो है क्या है, बिल्कुल ट्रू है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ट्रू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इसमें बोला गया है comments in a slide can not be turn off, मतलब कि जो कमेंट्स होते हैं स्लाइड में उनको आप टर्न ऑफ नहीं कर सकते। तो मैंने आपको पढ़ाया था कि जो कमेंट्स होते हैं उनको आप कभी भी टर्न ऑफ कर सकते हैं, कभी भी टर्न ऑन कर सकते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा फॉल्स। यहाँ पे आप लोग लिख लेंगे फॉल्स। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। इसमें बोला गया है using ink to shape tool you can convert the hand drawn shape into uniform geometric shapes. मतलब कि जो इंक टू शेप वाला टूल होता है उसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी ड्रॉ की हुई शेप को एक परफेक्ट शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब कि ज्योमेट्रिक शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट जो है बिल्कुल ट्रू है। इसको जो है मैंने आपको प्रैक्टिकली करके दिखाया भी था। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका ट्रू। तो ये हो गया आपका चैप्टर कंप्लीट बी सेक्शन, जिसमें कि ट्रू फॉल्स थे। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के सी सेक्शन को, जिसमें कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस हैं। तो डिस्कस करते हैं पहले एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन को। तो फर्स्ट क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे बोला गया है Aryan want to create a photo album in which he want to import six different pictures as six different slide, but he does not know how to do this. List the step to help Aryan to do the same. कहने का मतलब ये है कि जो आर्यन है उसे एक फ़ोटो एल्बम क्रिएट करनी है और वो जो चाहता है सिक्स पिक्चर्स को वहाँ पे इंपोर्ट करना, और वो चाहता है कि वो जो सिक्स पिक्चर हैं वो अलग अलग स्लाइड्स पे आएँ। तो इस काम को उसे पता नहीं कैसे करना है, तो आपको बताना है वो इस काम को कैसे कर सकता है। मतलब कि स्टेप्स आपको बताने हैं कि इस काम को करने के लिए उसे क्या स्टेप फॉलो करने चाहिए। तो चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए वो क्या कर सकता है, वो क्लिक करेगा इंसर्ट टैब पे और वहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा न्यू फोटो एल्बम का, और उसके बाद में जो भी पिक्चर उसे सेलेक्ट करनी है वो अपने कंप्यूटर से सेलेक्ट कर लेगा और उसके बाद में जिस लेआउट को भी उसे सेलेक्ट करना है वो सेलेक्ट कर लेगा और क्लिक कर देगा क्रिएट वाले ऑप्शन पे। जैसे ही वो इस पर क्लिक करेगा उसकी जो फोटो एल्बम होगी वो क्रिएट हो जाएगी। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है Rupali has created a presentation with sixteen slide.
Her teacher asked her to display all the slide on a single screen. Help Rupali in selecting the appropriate view. तो कहने का मतलब ये है जो रूपाली है उसने 16 स्लाइड जो है क्रिएट करी हैं अपनी प्रेजेंटेशन में, और उसके टीचर ने बोला है कि उन सारी की सारी स्लाइड को सिंगल स्क्रीन पे जो है उसे डिस्प्ले कराना है। तो आपको बताना है कि कौन से व्यू का यूज जो है वो इस काम को करने के लिए कर सकती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका स्लाइड शॉर्टर व्यू। इस काम को करने के लिए वो यूज़ कर सकती है स्लाइड शॉर्टर व्यू का, जिससे कि जो सारी स्लाइड होंगी वो सिंगल स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएंगी। तो ये कंप्लीट हो गया इस चैप्टर का सेक्शन सी, जिसमें कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चंस थे। अब बात करते हैं सेक्शन डी की, जिसमें कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। तो चलिए इनको भी डिस्कस कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन की बात करते हैं। इसमें बोला गया है which function key is use to start slide show. भाई स्लाइड शो को स्टार्ट करने के लिए कौन सी फंक्शन की का यूज़ हम करते हैं? तो ऑप्शंस हैं एफ नाइन, एफ फाइव। यहाँ पे देखिए एस हो गया तो ये एफ फाइव है, इसको आप लोग फाइव कंसिडर करना, तो ये फाइव है, तो एफ फाइव या फिर एफ टेन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ फाइव। एफ फाइव जो है आपकी की होती है जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, स्लाइड शो को स्टार्ट कर सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो क्वेश्चन नंबर टू में बोला गया है in which view do you get the outline pane. भाई आउटलाइन पेन जो है वो आपको कौन से व्यू में मिल जाता है? तो ऑप्शंस हैं, ऑप्शन ए है नॉर्मल व्यू, बी है स्लाइड शॉर्टर व्यू और सी है आउटलाइन व्यू। तो बहुत सिंपल सा आंसर हो जाएगा इसका, सी वाला जो ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा, मतलब कि आउटलाइन व्यू में जो है आपको आउटलाइन पेन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए पहले वाले क्वेश्चन में हो गया आपका एफ फाइव और सेकंड वाले में हो जाएगा आपका सी ऑप्शन जो कि है आउटलाइन व्यू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है which of the following requires a network service to start the slide show. मतलब कि नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है जिसमें कि आपको नेटवर्क की सर्विस की रिक्वायरमेंट होती है स्लाइड शो को स्टार्ट करने के लिए। तो ऑप्शंस हैं, ए है प्रेजेंट ऑनलाइन, बी है कस्टम स्लाइड शो और सी है फ्रॉम बिगनिंग। तो यहाँ पर बहुत सिंपल सा आंसर हो जाएगा ए प्रेजेंट ऑनलाइन। अगर आपको ऑनलाइन अपनी प्रेजेंटेशन को प्रेजेंट करना है तो उस केस में आपको क्या चाहिए, नेटवर्क की रिक्वायरमेंट है, मतलब कि इंटरनेट की रिक्वायरमेंट होगी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए प्रेजेंट ऑनलाइन। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला गया है which of the following option is use to create a slide zoom. मतलब कि स्लाइड जूम क्रिएट करने के लिए कौन से ऑप्शन का हम यूज़ करते हैं। तो ऑप्शन आपके सामने ए है जूम, बी है स्लाइड जूम और सी है जूम स्लाइड। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा बी स्लाइड जूम। देखिए यहाँ पे जो है मैंने शायद टिक नहीं लगाया है, लेकिन आप लोग जो है यहाँ पे बी वाले ऑप्शन को करेक्ट कर लेंगे। स्लाइड जूम जो है वो आपका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इसमें बोला गया है which feature find the information related to the selected item on the web without forcing the user to open the internet web browser. मतलब कि जो वेब ब्राउजर होता है उसको बिना ओपन किए हुए आप कौन से फीचर की हेल्प से जो है किसी भी वर्ड के बारे में इंफॉर्मेशन को सर्च कर सकते हैं इंटरनेट पे। तो ऑप्शंस आपके सामने ए है इंक एनोटेशन, बी है स्मार्ट लुकअप और सी है इंक इक्वेशन। तो इसके करेक्ट ऑप्शन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा बी स्मार्ट लुकअप। जो बी वाला ऑप्शन है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बात करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स की। इसमें बोला गया है on which tab do you find the screen recording option. जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन होता है वो आपको कौन से टैब में मिल जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हैं, ए है व्यू, बी है इंसर्ट और सी है एडिट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी इंसर्ट। इंसर्ट टैब में जो है आपको मिल जाता है स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर। तो इस तरीके से हमने कंप्लीट कर लिया इस चैप्टर का डी सेक्शन। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के ई सेक्शन को। तो यहाँ पे भी कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आपको आंसर देने हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। इसमें बोला गया है I am the main editing view use to create and design the slide. तो यहाँ पे कहने का मतलब है कि मैं क्या हूँ, एक मेन व्यू हूँ जहाँ पे कि एडिटिंग की जाती है और स्लाइड को डिज़ाइन किया जाता है। तो कौन सी व्यू की बात की जा रही है, तो यहाँ आंसर आ जाएगा आपका नॉर्मल व्यू। ये काम जो हम करते हैं नॉर्मल व्यू में। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। इसमें बोला जा रहा है I can show you the notes that you can include in a slide. तो यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि मैं क्या कर सकता हूँ, आपको शो कर सकता हूँ नोट्स को जिनको कि आप अपनी स्लाइड में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो किस चीज़ की बात हो रही है, यहाँ पे बात हो रही है नोट पेज व्यू की। बेसिकली यहाँ पे सारे क्वेश्चन में ही जो है आपसे व्यू पूछे गए हैं कि कौन सी व्यू की बात हो रही है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। इसमें बोला गया है I display all the text of your slide but not object. तो ये कह रहा है मैं एक ऐसा व्यू हूँ जो क्या करता हूँ, डिस्प्ले करता हूँ टेक्स्ट को, लेकिन किसी ऑब्जेक्ट को डिस्प्ले नहीं करता हूँ। जैसे कि पिक्चर्स वगैरह होंगे उनको मैं डिस्प्ले नहीं कराऊंगा, सिर्फ और सिर्फ क्या करूँगा, टेक्स्ट को डिस्प्ले कराऊंगा। तो यहाँ पे कौन सी व्यू की बात हो रही है, यहाँ पे आ जाएगा आपका आउटलाइन व्यू। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। इसमें बोला जा रहा है I display a miniature view of all the slides of a presentation. ये कह रहा है कि मैं एक ऐसा मिनीचर व्यू हूँ जहाँ पे कि जो प्रेजेंटेशन की स्लाइड्स होती हैं सारी, उनको जो है मैं एक ही बार में डिस्प्ले कर देता हूँ। तो यहाँ पे बात हो रही है स्लाइड शॉर्टर व्यू की। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। इसमें बोला गया है I am used when the presentation is delivered to the audience. भाई ये कह रहा है कि मैं एक ऐसा व्यू हूँ जिसको यूज़ किया जाता है उस टाइम पे जब आप अपने प्रेजेंटेशन को ऑडियंस को डिलीवर करते हैं। तो यहाँ पे बात हो रही है स्लाइड शो व्यू की। तो इसका आंसर हो जाएगा स्लाइड शो व्यू। तो इस तरीके से कंप्लीट हो गया इस चैप्टर का ई सेक्शन। अब हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के एफ सेक्शन को। तो एफ सेक्शन में कुछ क्वेश्चन हैं जिनके कि आपको आंसर लिखने हैं। तो चलिए इस सेक्शन को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इस सेक्शन में पहला क्वेश्चन है how is photo album useful. जो फोटो एल्बम होती है वो किस तरीके से यूजफुल है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे लिखना है। तो चलिए आंसर की बात कर लेते हैं। तो देखिए जो फोटो एल्बम फीचर होता है ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल फीचर होता है, क्योंकि ये अलाउ करता है आपको कि आप जो है पर्सनल फोटोग्राफ्स होते हैं आपके या फिर बिजनेस फोटोग्राफ्स हैं उनको क्लब कर सकते हैं टुगेदर फॉर द प्रेजेंटेशन. मतलब कि एक प्रेजेंटेशन व्यू में जो है आप अपने फोटोग्राफ्स को देख सकते हैं। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। तो क्वेश्चन नंबर टू की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है what is the use of ink annotation. जो इंक एनोटेशन फीचर होता है आपका PowerPoint में, इसका यूज़ क्या होता है? तो इसका यूज़ जो है मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे जो है मैं आपको आंसर भी बता देता हूँ। इंक एनोटेशन फीचर जो होता है, इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, एनोटेट कर सकते हैं। जैसे कि मैं एनोटेशन कर रहा हूँ यहाँ पे, देखिए मैं जो है यहाँ पे चीज़ों को हाईलाइट कर रहा हूँ, मतलब कि आप नोट्स लिख सकते हैं, कोई भी शेप क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी की कॉन्सेप्ट को क्या कर सकते हैं, हाईलाइट कर सकते हैं, या फिर जो हैंड ड्रॉन शेप को क्या कर सकते हैं आप यूनिफॉर्म ज्योमेट्रिक शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर होता है जिसकी हेल्प से आप चीज़ों को एनोटेट कर सकते हैं। मान लीजिए मुझे जो है यहाँ पे इसको एनोटेट करना है तो मैं इस तरीके से एनोटेट कर सकता हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ही आपका फीचर होता है। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है what is the use of slide sorter view. जो स्लाइड सॉर्टर व्यू होता है इसका यूज़ क्या होता है? तो चलिए इसके आंसर की बात कर लेते हैं। देखिए स्लाइड सॉर्टर व्यू की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, मिनिएचर फॉर्म में, मतलब कि ये क्या है एक तरीके का मिनिएचर व्यू है जिसमें कि जो भी स्लाइड्स होती हैं आपकी प्रेजेंटेशन की वो आपको एक बार में देखने को मिल जाती हैं। और अगर आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, इसमें चेंज कर सकते हैं स्लाइड्स के ऑर्डर्स को, मतलब कि रीअरेंज स्लाइड्स को कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो स्लाइड्स को इंसर्ट कर सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ यहाँ पर ट्रांजिशन ऐड कर सकते हैं या टाइमिंग्स भी जो है अपने स्लाइड शो के लिए आप ऐड कर सकते हैं। तो ये सारे काम आप कर सकते हैं स्लाइड सॉर्टर व्यू में। तो इस तरीके से ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में बोला गया है state the difference between normal view and outline view. जो नॉर्मल व्यू होता है और जो आउटलाइन व्यू होता है दोनों में डिफरेंस क्या होता है। तो चलिए बात करते हैं यहाँ पे आंसर की। तो देखिए नॉर्मल व्यू की अगर हम बात करें तो नॉर्मल व्यू जैसा कि मैंने आपको बताया इसका मेन काम होता है एडिटिंग के लिए, मतलब कि इसमें हम एडिटिंग कर सकते हैं या फिर जो हम चीज़ों को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं या फिर जो स्लाइड्स हैं उनको डिज़ाइन कर सकते हैं। इसके अलावा जो आउटलाइन व्यू होता है वहाँ पे क्या कर सकते हैं आप क्विकली टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको टेक्स्ट देखने को मिलते हैं, बाकी का जो कंटेंट होता है मतलब कि जो आपके ग्राफिक्स होते हैं, जो शेप्स होती हैं वो आपको देखने को नहीं मिलती हैं। तो यहाँ पे जो टेक्स्ट है उनको आप एडिट कर सकते हैं। तो इस तरीके से यही मेन डिफरेंस होता है आपका नॉर्मल व्यू और आउटलाइन व्यू में। तो ये हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला जा रहा है explain the utility of the smart lookup. Smart lookup जो फीचर होता है उसकी आपको यूटिलिटी बतानी है। तो स्मार्ट लुकअप फीचर की अगर हम बात करें तो इस फीचर की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन किसी भी सेलेक्टेड वर्ड्स के बारे में। कोई भी सेलेक्टेड वर्ड है या फ्रेज है उसके बारे में जो आप इंटरनेट पे चीज़ों को सर्च कर सकते हैं और इस काम को करने के लिए जो आपको ब्राउज़र को ओपन करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। तो ये जो है आपका हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो इसमें बोला गया है what are comments, how they are useful. भाई कमेंट्स क्या होते हैं और ये किस तरीके से यूजफुल होते हैं। तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि कमेंट्स क्या होते हैं। एक ऐसा तरीका है जिसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं दूसरों को उनकी प्रेजेंटेशन के बारे में, और इनको जो आप कोलैबोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब कि एक ही प्रेजेंटेशन में कई सारे लोगों को वर्क करना है टुगेदरली, तो उसमें भी जो है कमेंट्स आपको हेल्प करते हैं कि वहाँ पे चीज़ों को आप कमेंट कर सकते हैं कि ये क्या चीज़ है या कोई इन्फॉर्मेशन वहाँ पर लिखी गई है वो किस बारे में है, इस तरीके से आप कमेंट दे सकते हैं। तो डिफरेंट पीपल्स को एक ही प्रेजेंटेशन में वर्क करने में भी ये हेल्प करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर। और इसी के साथ जो है आपके इस चैप्टर के सारे के सारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए हैं। जितने भी क्वेश्चन थे इस चैप्टर में उन सबके आंसर मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। मुझे लग रहा है आप लोग को समझ में आ गए होंगे। और अगर आप लोगों को कोई डाउट रहा तो आप लोग कमेंट करके पूछ लेना। और अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, जिसमें कि हम किसी और चैप्टर को डिस्कस करेंगे। जो नेक्स्ट चैप्टर होगा उसको डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट आज के इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.